चलिए सभी स्टूडेंट्स एक बार जल्दी से आ जाए एज सुन एज पॉसिबल। फटाफट हम सेशन की शुरुआत करते हैं literary terms figure of speech को लेकर। मैं आप लोगों के कमेंट अभी थोड़ी सी देर में ले लेता हूं, तब तक आप सभी आ जाए। फाइल बिल्कुल ओपन हो चुकी है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये लीजिए यहाँ से सीधा ये बाईपास सर्जरी होती हुई, ये लीजिए बेटा, ये लो और ये लो। चलिए साहब मैं आप लोगों के कमेंट ले लेता हूँ एक बार, तक आप मुझे आराम से ये लीजिए बेटा, जल्दी आ जाए, जल्दी आ जाए, फटाफट फटाफट। आ, ये लो, ये आपके कमेंट आ चुके हैं। चलिए साहब, good morning to all. Kalpana Yadav ji, Rahul and Gupta computer, good morning. शाबाश बेटा, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग भाई। जल्दी से एज सुन एज पॉसिबल आ जाए फटाफट फटाफट, ताकि हम सेशन को आगे बढ़ा सकें। लिटरेरी टर्म्स और figure of speech की एक क्लास होगी अपनी दिकेंद्र जी, बहुत बढ़िया बात है। लाइव क्लास ज्वाइन बेटा, लाइव क्लास है, ज्वाइन करे बेटा, ज्वाइन करे, बहुत बढ़िया बात है। चलो जी चलो, लो जी बेटा, good morning, good morning, good morning, very good morning, good morning to all, good morning to all. चलिए बेटा स्टार्ट करें, आ जाओ जी। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन इस क्वेश्चन को लेकर। ये क्वेश्चन जो है इसका सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, देखिए, the ploughman his home wards plods his very way. क्या लिखा हुआ है? His very way. इसका सही आंसर क्या होगा? सबसे पहले ये बात बताएं आप। बहुत बढ़िया, हर हर महादेव, बहुत बढ़िया, जय महाकाल। Teacher लर्निंग मटेरियल वाला वीडियो बेटा, बेटा पढ़ा तो दिया है तो सही उसमें यार। एक हमारा ग्रामर जो आपका रोल ऑफ ग्रामर है वो मुझे पढ़ाना बाकी है, बाकी और मैंने लगभग लगभग आपको सब पढ़ा दिया है।
जी हाँ, चलो जी, अब यहाँ पर हम देखेंगे कि इसमें कौन सा फिगर लिटरेरी फॉर्म है यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए बेटा, सुबह पढ़ा दिया, बिल्कुल बिल्कुल। देखो मेटाफर होता है, ट्रांसफर एपिथेट होता है, पन होता है और एंटीथेसिस होता है। तो मेटाफर आपको अच्छे से पता है, ट्रांसफर एपिथेट आपको पता होगा, आपने पढ़ा है तो, पन आपको पता है, एंटीथेसिस आपको पता है। देखिए यहाँ पर जनरली क्या होता है, ये जो ट्रांसफर एपिथेट होता है, ट्रांसफर जो एपिथेट होता है ये क्या होता है, जब किसी नाउन से पहले कोई एडजेक्टिव आता है, जब किसी नाउन से पहले कोई एडजेक्टिव आता है तो इस चीज को ट्रांसफर एपिथेट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? मैंने पढ़ाया था ट्रांसफर एपिथेट, जब मैंने आपकी क्लास ली थी, एक बड़ी क्लास ली थी दो घंटे के आसपास की, जिस क्लास में मैंने पूरे figure of speech करवा दिए थे चौबीस तीस पच्चीस के आसपास, और पूरे ही लिटरेरी फॉर्म्स मैंने करवा दिए थे आपको। तो आपने नहीं पढ़ा वो अलग बात है। तो जैसे ब्लू स्काई होता है, ब्लू स्काई, तो ब्लू स्काई के अंदर स्काई का कलर बताया गया है ब्लू, तो ये भी क्या होता है, ट्रांसफर एपिथेट होता है, ये ट्रांसफर एपिथेट होता है। क्या होता है बेटा, ये ट्रांसफर एपिथेट होता है। फिर यहाँ पर देखिए वेरी वे लिखा हुआ है, तो यहाँ पर, यहाँ पर देखिए वेरी वे लिखा हुआ है, थका हुआ रास्ता। तो वेरी वे अगर यहाँ लिखा हुआ है तो यहाँ पर इस वे का एडजेक्टिव यूज हुआ है, ये एडजेक्टिव यूज हुआ है क्योंकि ये रास्ता कैसा है, इसका मतलब होता है थका हुआ। क्या था बेटा, थका हुआ। तो थका हुआ रास्ता, तो इसके अंदर ट्रांसफर एपिथेट, एपिथेट इसका सही आंसर होगा। रेड बुल बिल्कुल सही है यहाँ पर, जैसे मैं लिखता हूँ रेड बुल, अगर लिखता हूँ रेड बुल, तो यहाँ पर बुल कैसा है, रेड है, तो ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है, तो ये ट्रांसफर एपिथेट है ना। जैसे मान लो ब्लैक शर्ट, क्या लिखा मैंने, ब्लैक शर्ट। अगर मैं ब्लैक शर्ट की बात करता हूँ, शर्ट क्या है, नाउन है, और ये शर्ट कैसी है, ब्लैक शर्ट है, तो यहाँ पर ये अपने आप में ब्लैक क्या है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है। तो यहाँ पर ट्रांसफर एपिथेट किसे कहते हैं, जब किसी भी नाउन को, किसी भी नाउन को उसके एडजेक्टिव उसके आगे हो और वो उसे क्वालिफाई कर रहा हो, तो वो ट्रांसफर एपिथेट के नाम से जाना जाता है। व्हाइट एलिफेंट अगर मैं बात करता हूं तो एलिफेंट कैसा है, व्हाइट है। ब्लैक शर्ट ट्रांसफर एपिथेट है, व्हाइट एलिफेंट भी ट्रांसफर एपिथेट है। आपको समझ में आ गया होगा। और अभी भी एक स्टूडेंट का मैसेज आ रखा है जिसके अंदर रोल ऑफ ग्रामर पढ़ाना है बेटा, तो वो भी मैं पढ़ा दूंगा। दूसरी बात यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, यहाँ पर इस रास्ते का पर्सोनिफिकेशन किया गया है। कैसे, वेरी वे, यानी थका हुआ रास्ता। अब एक बात देखिए, थका हुआ रास्ता है या फिर वो आदमी थका हुआ है जो रास्ते पे चल रहा है, क्योंकि रास्ता कभी भी थका हुआ नहीं हो सकता, रास्ता नहीं आदमी थका हुआ है। तो ये पोइ, जो पोइट है उसका कहने का तरीका है, ये पोइट है जो कहने का तरीका है बेटा है। तो यहाँ पर क्या है, पर्सोनिफिकेशन भी हो सकता है क्योंकि थका हुआ आदमी है, रास्ता थोड़ी ना थकता है, इंसान थकता है, लेकिन यहाँ पर कौन है, रास्ता थका हुआ है। लेकिन ऑप्शन के अंदर आपके पास पर्सोनिफिकेशन है ही नहीं कहीं। जब पर्सोनिफिकेशन नहीं है तो इसका मतलब सही आंसर समझ जाओ कि ट्रांसफर एपिथेट आंसर होगा। सर आपके समझाने का तरीका मुझे बहुत अच्छा लगा, खास में आपसे थोड़ा और पहले मिल जाता।
मिली होती तो मेरा एमपी और बेटा इस बार भी हो जाएगा, चिंता ना करे, हो जाएगा। जब तक एग्ज़ाम नहीं हो और जब तक का रिज़ल्ट नहीं आए, तब तक अपने आप को आ, सफल मानते हुए चले। ठीक है बेटा, मेरी कोशिश केवल यही रहेगी कि एमपी के अंदर मुझे छः महीने से ज़्यादा नहीं लगने चाहिए पूरे एमपी को कवर करने में। इंग्लिश अगर कहीं पढ़नी है तो रवि सर से पढ़ें, जिस टाइप से राजस्थान में है, सेम यही चीज़ एमपी में होना चाहिए। इसी के बीच हम यूपी की बात करेंगे। पढ़ाने में बेटा कोई टेंशन नहीं है, आप आराम से पढ़े, मन लगाकर पढ़े, बेहतरीन तरीके से पढ़े, बढ़िया तरीके से पढ़े। मकसद केवल एक रहना चाहिए, केवल पढ़ाई का, चाहे कैसे भी हो, आपका एक ही मकसद होना चाहिए पढ़ाई का और कुछ नहीं। बेटा मेंस तो मैं निकलवा दूँगा, प्री की तो गारंटी फिर भी नहीं हो क्योंकि मुझे पंद्रह दिन हुआ है, मैंने पढ़ाया नहीं है, मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाई है तुमसे और मैंने प्रीमियर क्लास लगाकर तुम्हें थोड़ी पढ़ाने की कोशिश करी है। अगर मैं पढ़ाया होता तो मैं पहले ही बता चुका होता कि प्री निकल चुका है, मेंस निकल चुका है। ठीक है बेटा, तो यहाँ पर आ जाइए। फिर यहाँ एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, his life worth living depends upon the liver. अब यहाँ पर देखो, his life worth living depends upon depends upon the liver. दे बेटा देखा, इसका सही आंसर क्या है और क्या नहीं है, जल्दी से बताएँ। अरे बेटा कुछ नहीं होगा, सब पास है, घबराने की कोई बात नहीं है। ऐसे ऐसे घबराओगे तो कैसे काम चलेगा यार, हैं? हमारे यहाँ पे ग्रेड वन का वर्ग वन, वर्ग टू, वर्ग थ्री के भी एग्ज़ाम होते हैं, उनको नहीं घबराने दिया, तुम काहे घबरा रहे हो, सब बढ़िया। देखो, his life worth living, उसका जीवन जीने का योग्य है, depends upon the liver, liver के ऊपर डिपेंड है। बेटा जो लीवर है, लीवर यहाँ पर एक लीवर तो अपना लीवर हो गया, एक लीवर जो जिसे गेयर वगैरह होता है वो भी लीवर होता है। तो यहाँ पर इसके दो मीनिंग निकलते हैं। जब किसी भी वर्ड के दो मीनिंग निकलते हो तो वहाँ पर पन का यूज किया जाता है। पन किसे कहते हैं? जब एक ही चीज के दो मीनिंग निकलते हो। जैसे ऑन his blindness आपके सिलेबस में भी होगी, on his blindness, on his blindness जो जॉन मिल्टन की है, जॉन मिल्टन की जो पोइम है, इस पोइम के अंदर एक वर्ड यूज हुआ है टैलेंट। इस टैलेंट का दो मतलब था। टैलेंट का मतलब एक तो होगा आपकी योग्यता होगी, और दूसरा टैलेंट का मतलब था पैसा या करेंसी जिसे कहते हैं, करेंसी जिसे कहते हैं। टैलेंट एक करेंसी भी होती है और टैलेंट यहाँ पर बिल्कुल, तो इसके भी दो मतलब निकल रहे थे, वैसे लीवर के भी दो मतलब निकल रहे हैं। तो जब किसी भी स्टेटमेंट में एक ऐसा वर्ड यूज हो जिसके दो मीनिंग निकलते हो तो वो पन होता है। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है फेरी क्वीन is a N. बेटा यहाँ देखो ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है, मो, मॉक एपिक क्या होता है, नन ऑफ these या एलोगेरी, एलोगेरी क्या होता है। तो यहाँ पे देखो फेरी क्वीन जो होती है वो एलोगेरी होता है। अब सर ये एलोगेरी क्या होती है? बेटा एलोगेरी में क्या होता है ना, जो कैरेक्टर होते हैं ना वो निर्जीव होते हैं, या फिर मान लीजिए जैसे जानवर होते हैं, सॉरी निर्जीव नहीं होते, जानवरों को बातचीत चल रही है, निर्जीव जैसे पेन से बात कर रहा है कोई आदमी, जानवर आपस में इंसान जैसी बात कर रहे हैं, तो वो एलोगेरी होते हैं।
ठीक है बेटा, तो ये आपका एलोवेरी हो गया, बात समझ में आ गई होगी। फेरी क्वीन यही है। Who invented odd, बेटा ओड को किसने इन्वेंट किया है? ओड आपने देखा होगा पीबी शेले की, ये आपके सिलेबस में भी है कहीं ना कहीं बेटा यहाँ पर लिखा हुआ है। तो बेटा यहाँ पर देखिए ओड बिल्कुल सही है। देखो दो टाइप की ओड थी, जो पिंडार ने करा वो पिंडारिक ओड थी, पहले इसने किया, और होरेशियन ने करा इसलिए होरेक ने किया, ओड होरेशियन ओड हो गई। तो पिंडारिक ओड होती है, होरेशियन ओड होती है, दोनों होती है। इन्वेंट किसने किया है? पिंडार ने किया है, इसलिए आपका आंसर क्या हो गया? ए हो गया। इसके बाद देखिए यहां लिखा हुआ है uneasy lies the path of through the line consist of, oxymoron है, पैराडॉक्स है, या फिर क्या है? एक बार जल्दी से बताएं, एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बताएं। Uneasy, uneasy lies, uneasy lies, तो यहां पर देखिए uneasy lies the path of through the line consist, oxymoron है, पैराडॉक्स है, आयरनी है या इन्वर्जन है? जल्दी आंसर बताइए बेटा। ऑक्सीमोरॉन है, इसमें इन्वर्जन होना चाहिए। अनईजी लाइज, दोनों ही नेगेटिव नेगेटिव सा महसूस हो रहा है, लाइज अनईजी, क्योंकि अनईजी भी एक नेगेटिव पॉइंट को इंडिकेट कर रहा है और लाइज भी एक नेगेटिव पॉइंट को इंडिकेट कर रहा है, दोनों ही ये नेगेटिव पॉइंट ही है। तो यहाँ पर बेटा इन्वर्जन का यूज होगा, जी हाँ बिल्कुल इन्वर्जन होगा यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद देखिए plead slip my cases and make her soft like tree, इसमें क्या है? Plead slip my cases and make her soft like tree, hyperbole है, हाइपरबली के साथ यहां पर अगर बात करूं आपसे, हाँ जी, हाँ भाई साहब, चलिए साहब बहुत बढ़िया बात है। तो यहां पर देखते हैं इसका क्या है। देखो यहां पर अपोस्ट्रोफी है। अपोस्ट्रोफी किसे कहते हैं? अपोस्ट्रोफी का मतलब होता है संबोधन। संबोधन, जब किसी भी इंसान को हम संबोधित करते हैं ना, तो यहां पर देखो ये plead slip my cases and make her soft like tree, soft like tree. तो यहाँ पर अपोस्ट्रोफी है क्योंकि ये वर्ड प्लीज देता है या फिर, अ, प्लीड वो, अ, कह रहा है, बुला रहा है, ठीक है। हाँ जी, फिर यहाँ देखिए, the death of Keats is mourned in an elegy entitled Adonais, who is the writer. बेटा यहाँ पर देखिए एक एलिजी लिखी गई थी जिसका नाम एडोनिस था, एक एलिजी लिखी गई थी जिसका नाम एडोनिस था और कीट्स की डेथ पे लिखी गई थी, मतलब जब कीट्स मर गए थे तो कीट्स की डेथ पे लिखी गई थी एडोनिस। वो किसने लिखी थी? पीबी शेले ने लिखी थी, और पीबी शेले ने लिखी थी उसका नाम क्या था? एडोनिस था। पीबी शेले ने लिखी थी, उसका नाम क्या था? एडोनिस था। इसी के साथ नेक्स्ट यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपसे तो ये कह रहा है who is the most important writer of the Pindaric odes in English. ये कह रहा है who is the most important writer, मतलब मोस्ट इंपोर्टेंट राइटर कौन है the Pindaric odes in English, जिसने इंग्लिश के अंदर पिंडारिक ओड्स लिखे हैं। तो आपको इसका आंसर देना है, जल्दी से आंसर दीजिए बेटा, एज सुन एज पॉसिबल। बहुत बढ़िया बात है यहाँ से, शाबाश। हम्म। ग्रे शायद बिल्कुल सही है, थॉमस ग्रे, जिन्होंने फेमस ओड्स लिखी है, पिंडारिक ओड्स लिखी है इंग्लिश में। How many lines are in sonnet, sonnet के अंदर कितनी लाइंस होती है आपको ये बताना है। छोटे छोटे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, इसलिए हर टाइप का क्वेश्चन अपने पास है, कलेक्शन हर टाइप का रहना चाहिए बेटा। आज आपकी लेटर राइटिंग की और रिपोर्ट की इनके क्वेश्चंस होंगे। और एक भाई ने मुझे कहा है कि सर वो भी करवा दीजिए, कौन सा, role of English grammar in language, तो वो भी मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो how many lines, how many lines are in a sonnet, तो 14 लाइंस होती है सोनेट में। इसके बाद देखिए a ballad normally written in blank verse में, राइम वर्स में, आयम्बिक मीटर में, नन ऑफ this में। बेटा बैलेड जो होती है एक सॉन्ग होता है, और जो बैलेड होता है वो बैलेड किस में लिखा जाता है आपको ये बताना है। तो जल्दी से जल्दी बताना है कि जो बैलेड, बैलेड क्या होती है, समझ रहे हो ना। बैलेड एक गाना ही होता है जो पू-, जैसे मान लो जिनका कोई ऑथर नोन भी हो सकता है, ऑथर अननोन भी हो सकता है, ट्रैक्टर में इनमें चलते रहते हैं गाने उस हिसाब से ना। उसके साथ देखिए अ बैलेड नॉर्मली, तो बेटा यहाँ पर देखिए आयम्बिक पेंटामीटर क्या होता है बेटा, आयम्बिक पेंटामीटर इसका सही आंसर है। मैंने ये पहले ही कहा था बेटा चार क्वेश्चन करवा के पेड कोर्स का प्रमोशन नहीं करना मुझे, मुझे वाकई में अगर पढ़ाना है, वाकई में अगर इंग्लिश के स्टूडेंट्स के बीच में रहना है तो मुझे ये काम करना ही पड़ेगा, ठीक है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, जो चाहता हूँ वो मुझे मिलना चाहिए बस। A dramatic monologue was specially written by, बेटा ड्रामेटिक मोनोलॉग किसने लिखा है, रॉबर्ट ब्राउनिंग ने लिखा है। My, my last duchess, my last, my last duchess नाम अगर आपने पढ़ा हो तो my last duchess लिखी है रॉबर्ट ब्राउनिंग ने। उसके अंदर ड्रामेटिक मोनोलॉग का अच्छी तरीके से यूज हुआ है। ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है, इसमें एक स्पीकर होता है, मतलब बोलने वाला होता है, और एक इसमें लिसनर होता है, यानी कि सुनने वाला होता है। लेकिन जो लिसनर होता है, होता है लेकिन बोलता कुछ भी नहीं है, लेकिन बोलता कुछ भी नहीं है, बोलता कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, सुनता ही सुनता है, क्या बेटा? सुनता ही सुनता है वही ड्रामेटिक मोनोलॉग होता है। सुनता ही सुनता है वही ड्रामेटिक मोनोलॉग होता है। बिल्कुल लास्ट राइडर, सही बात। इसके बाद देखिए, sometimes too hot shines the eye of heave the figure of speech. बेटा बेटा इसका सही आंसर क्या होगा और क्या नहीं होगा? अब यहाँ पर देखो, sometimes too hot shines, hot adjective, shines the eye of heave. बेटा इसका भी ट्रांसफर एपिथेट हो गया क्योंकि एडजेक्टिव यूज है, तो यहाँ पर too hot shines the eye of heave, transfer epithet, बिल्कुल सही आंसर है। फिर यहाँ पर देखिए, an ambassador lies outside his country, which figure of speech do you find in the line. बेटा यहाँ पर देखो एम्बेसडर जो लिखा हुआ है ना, एम्बेसडर, आप जब इसे देखेंगे तो अच्छे तरीके से देख पाएंगे कि यहाँ पर एम्बेसडर के दो मीनिंग निकलेंगे, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर क्या होगा आपका पन आंसर होगा। किसी भी वर्ड के अगर दो मीनिंग निकलते हैं तो उसका आंसर पन ही होता है। तो ये अपने माइंड में ध्यान लें, आप थोड़े वर्ड सर्च भी करें खुद भी तो बढ़िया रहेगा, ठीक है बेटा। इसके बाद class letter writing, report writing इनकी होगी, ध्यान रखना। और रोल ऑफ इंग्लिश ग्रामर की भी क्लास होगी आज, वो भी मैं लूंगा। आज सारी क्लासेस ऑलमोस्ट लाइव ही रहेगी, प्रीमियर कुछ नहीं है, ठीक है, क्योंकि एग्जाम बड़ा पास में है। An ambassador lies out his country. Happy is the man, यहाँ पे देखो happy is the man is the example of, pun आ गया, इन्वर्जन आ गया, पर्सनिफिकेशन आ गया, ऑक्सीमोरॉन आ गया। जल्दी से आंसर बताओ बेटा, इसका आंसर क्या है और क्या नहीं है। अब यहाँ पर देखिए हैप्पी इज द मैन, अब ये होना कैसा चाहिए, the man is happy, the man is happy, ऐसे होना चाहिए, है ना, ऐसे ही तो होना चाहिए, लेकिन इसने उल्टा कर दिया। क्या कर दिया, happy, happy is the man. और जब उल्टा कर दिया जाता है तो उल्टा करने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, उल्टा करना। उल्टा करना को इंग्लिश में बोलते हैं बच्चा इन्वर्जन। क्या बोलते हैं बेटा, इन्वर्जन बोलते हैं। तो इस हिसाब से इसका सही आंसर क्या हुआ, इन्वर्जन हुआ, क्योंकि उल्टा कर रहा है तो इन्वर्जन ही तो हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। इसके बाद देखो स्ट्रॉफे, antistrophe and epode are found in. बेटा इसकी यहाँ पर देखिए ये टर्म है, वैसे तो देखा जाए तो आप देख सकते हैं, बाकी मुझे लगता नहीं है कि ये कोई खास बात है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। बेटा ये तो तीन टर्म चलती है ना, स्ट्रोफे क्या चलता है, स्ट्रोफे, साथ ही साथ आया है एंटी स्ट्रोफे, एंटी स्ट्रोफे, और साथ ही साथ आया है एपॉड। ये किस में आते हैं, ये पिंडारिक एड में बोला जाता है, मतलब राइटिंग स्टाइल है पिंडारिक एड की राइटिंग स्टाइल है कि इसमें स्ट्रोफ है, एंटी स्ट्रोफ है और साथ ही साथ एपॉड यूज किए जाते हैं। इसके बाद देखिए the camel is the ship of the desert.
इस सेंटेंस में कौन सा figure of speech use हुआ है? तो यहाँ पर हम देखेंगे the camel यानी कि जो ऊँट है, कैमल का मतलब क्या हो गया? ऊँट हो गया। Is the ship, ship का मतलब क्या हो गया? जहाज हो गया। डेजर्ट का मतलब क्या हो गया? रेगिस्तान हो गया। इसका मतलब यह है कि ऊँट को जहाज माना गया है, तो ऊँट और जहाज के बीच में कंपैरिजन हुआ है, कंपैरिजन हुआ है और ऊँट को जहाज मान लिया गया है, तो ऊँट को जहाज माना है इसलिए कंपैरिजन हुआ है। कंपैरिजन में यहाँ मेटाफर आंसर होगा, क्यों? क्योंकि इसमें अगर कहीं एज होता या कहीं इसमें लाइक वर्ड होता तो इसका आंसर सिमिली हो सकता था। क्या हो सकता था? सिमिली। लेकिन लाइक भी नहीं है, सॉरी लाइक भी नहीं है, एज भी नहीं है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर मेटाफर हुआ है। फिर अगर मैं बात करूं यहां पर तो ये कह रहा है opportunity knocks at the door but once, जो अवसर होते हैं वो दरवाजा खटखटाते हैं, बट वंस लेकिन एक बार। यहां पर काम क्या हो रहा है? नॉक्स दरवाजा खटखटाने का। इस खटा खटखटाने के काम को कौन कर रहा है? अपॉर्चुनिटी कर रहा है। अपॉर्चुनिटी का मतलब क्या होता है? अवसर होता है। अवसर कभी दरवाजा नहीं खटखटा सकता, आदमी खटखटा रहा है, लेकिन जो आदमी काम करता है वो मैं इस अवसर से करवा रहा हूं, इसका मतलब मैं इसे मानव मान लिया, तो इसीलिए इसका आंसर मानवीयकरण हो गया। और मानवीयकरण को इंग्लिश में पर्सोनिफिकेशन कहते हैं, तो ये आपका पर्सोनिफिकेशन आंसर सही हुआ। He is a poor creature, the lies is an example of. बताइए बेटा, बहुत बढ़िया, सविता चौहान, मंजू, पिंकी, ये सभी बच्चों के आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है। जल्दी जल्दी आंसर आने दीजिए बेटा, शाबाश, जल्दी जल्दी आंसर आने दीजिए। हम्म, he is a poor creature, poor creature, ठीक है। तो बेटा इसमें देख लीजिए स्नेकडकी आंसर हो गया। अब मुझे आप बता सकते हैं स्नेकडकी किसे कहते हैं? बता बेटा। मेटोनमी ना ना ना, एपिथेट ना, नन ऑफ these ना, स्नेकडकी आंसर होगा। हाँ अब बताओ स्नेकडकी कहते हैं किसका? मैंने पढ़ाया था तुम्हें दोती यार, तुम भूल जाते हो इतना जल्दी, अब नहीं बता रहा मैं, चलो ठीक है। तो he is a poor creature, आप लोग बताइए मुझे कि स्नेकडकी किसे कहते हैं? तुक्का उक्का तो फिर मैं नहीं बताऊंगा कुछ भी, मुझे स्टेटमेंट चाहिए कि स्नेकडकी कहते किसको है। नहीं बताओगे तो फिर मैं नहीं बताने वाला, आप ही बताओगे, मैं बताऊं? हाँ जी बताइए। Rajni Sharma ji, a whole part, a part whole whole part, बिल्कुल सही है। He is a poor creature, वह एक बड़ा ही पुअर क्रिएचर है। जी हाँ। अब बेटा एक चीज यहां पर देख सकते हैं अपन, एक चीज यहां पर हम देख सकते हैं, इसमें एक थोड़ा सा गड़बड़ है, एपिथेट भी तो आंसर हो सकता है, ट्रांसफर एपिथेट, एपिथेट क्यों? क्योंकि आपका एडजेक्टिव है और क्रिएचर आपका नाउन। जब किसी नाउन से पहले एडजेक्टिव आता है तो एपिथेट आंसर होता है, ट्रांसफर एपिथेट आंसर होता है, होता है कि नहीं होता है? होता है। तो he is a poor, तो यहाँ पर ये भी है क्वेश्चन के अंदर गड़बड़ है, दो दो आंसर ऐसे पॉसिबल इसमें नहीं है।
फिर यहाँ से देखिए, the pen is mightier than the sword. अब बताए बेटा इसका सही आंसर क्या होगा? ये मैंने बताया था तुम्हें, अच्छे से पढ़ाया था, लिखाया था, समझाया था। The pen is माइटर यानी पेन, पेन ज्यादा शक्तिशाली होता है। क्या लिखा? पेन ज्यादा शक्तिशाली होता है और इसका मतलब होता है तलवार। क्या होता है? तलवार। तो मैंने बताया था कि जब भी कोई वर्ड किसी दूसरे वर्ड को डिनोट करे, जब भी कोई वर्ड किसी दूसरे वर्ड को डिनोट करे तो वो मेटोनमी होता है। अब मेटोनमी मतलब ये पेन किसको बता रहा है? इस पेन का मतलब यहाँ पर राइटर से है, लेखक से है, राइटर। और ये तलवार किसको बता रही है? ये वॉरियर से है। वॉरियर का मतलब क्या होता है? योद्धा। तो मैं तलवार के जरिए योद्धा को बताना चाह रहा हूँ और पेन के जरिए मैंने लेखक को बताने की कोशिश करी है। तो जब भी कोई वर्ड किसी दूसरे वर्ड को डिनोट करे तो उस कंडीशन में मेटोनमी होता है। जैसे अगर हम पेटीकोट की बात करें तो लड़कियां, औरत पहनती है, लड़कियां पहनती है, तो फीमेल को जब डिनोट करूंगा तो मैं पेटीकोट की बात करूंगा। और जब मान लो मैं पैंट की बात कर रहा हूँ, पैंट्स, तो पैंट मतलब मैं मेल की बात कर रहा हूँ। तो कहीं ना कहीं मैं कुछ और वर्ड यूज कर रहा हूँ पर उनका मीनिंग कुछ और निकाल रहा हूँ, तो मेटोनमी हो जाता है। यहाँ से क्या हो जाता है बच्चे? मेटोनमी हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है Gray's elegy written in a country churchyard is an, क्या है ये? एलिजी है, बैलेड है, सोनेट है, ये एलिजी कर लो यार इसको। क्या है बेटा इसका आंसर बताइए। तो क्या ये एक एलिजी है? एलिजी का एक और नाम फेलिजी भी कहीं कहीं लिखा हुआ जाए तो देख लेना बेटा, ठीक है। Which quality has a lyric, lyric की क्वालिटी क्या होती है? म्यूजिकल क्वालिटी होती है, राइम स्कीम होती है, एन अमेटिव स्ट्रक्चर होता है, ऑल the above. Lyric की क्वालिटी जल्दी से बताएं एज सुन एज पॉसिबल कि लिरिक की क्या क्वालिटी होती है। बेटा लिरिक का मतलब ही यही होता है कि उसमें म्यूजिक होना चाहिए, राइम स्कीम होनी चाहिए, उसका स्ट्रक्चर सही होना चाहिए। तो लिरिक का सारा क्वालिटी यही होता है, ऑल the above. इसके बाद एन एलिजी is, elegy क्या होती है? एक्चुअल में सिंपल नैरेटिव पोइम होती है, फोक सॉन्ग होता है, ए सॉन्ग ऑफ जॉय होता है यानी आनंद का गाना होता है, या फिर ए सॉन्ग ऑफ डेथ होता है यानी कि मृत्यु का गाना होता है। तो एलिजी एक डेथ सॉन्ग होता है या फिर मरने के बाद श्रद्धांजलि देने के लिए, जो दुख व्यक्त करने के लिए कोई अपने करीबी इंसान के लिए कुछ लिखता है तो वो एलिजी में होता है। Find out the figure speech allegory. यहां पर देखो एनिमल फार्म, लिसिडस, एडोनिस, क्रिस्टोबल। देखो बेटा यहां से मिल्टन की तो होगी लिसिडस, एडोनिस पीवी शैली की होगी। एनिमल फार्म एक क्या है? एलोगेरी है। एलोगेरी किसे कहते हैं? जिसके अंदर जानवर जो होते हैं या जो निर्जीव चीजें जो होती हैं वो कैरेक्टर होते हैं।
अब एनिमल फार्म के अंदर जानवर होते हैं। अब एनिमल फार्म ऐसे स्टार्ट होता है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि घोड़ा गधे से कहता है कि मैं जा रहा हूँ, तभी वहाँ सुअर आ जाता है। सुअर आकर उन सभी से कहता है कि आज तो शाम को हम दारू पार्टी करेंगे, है ना। तो ये जानवर बोलने लगते हैं, या फिर जी बिल्कुल एनिमेटेड जो कैरेक्टर होते हैं निर्जीव, तो वो आपका कुछ बोलते हैं, वो कैरेक्टर होते हैं, वही आपका एलोगेरी होता है, जैसे एनिमल फार्म इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। Serious elegy, sorry serious eulogy is find out, Lycidas, man in memory of W B Yeats. अब ये आपके सिलेबस में वैसे नहीं है क्योंकि इतना आपसे पूछेगा नहीं जहां तक मुझे लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सीरियस यूलॉजी किसमें, on the death of a mad dog, एक पागल कुत्ते की मृत्यु के ऊपर। किसने लिखी थी? ओलिवर गोल्ड स्मिथ ने। ओलिवर गोल्ड स्मिथ ने ये लिखा था, गोल्ड स्मिथ, ओलिवर गोल्ड स्मिथ ने एक एलिजी लिखी थी और उस एलिजी का नाम क्या था? On the death of a mad dog, on the death of a mad dog. है सर, तो बेटा पढ़ो आराम से, कोई टेंशन नहीं है, मैं तो बता दूंगा, पूरी जानकारी दे दूंगा आप। What kind of elegy is Thyrsis, ये किस टाइप की एलिजी है बता बेटा, यहाँ पर मेंस में आएगी है आपके। चलो जी, तो यहाँ पे लिखा है जो थ्राइसिस है, यहाँ पे लिख दिया मैंने टी एच वाई आर। देखो एक तो ये और एक जो थॉमस ग्रे है, थॉमस ग्रे की जो एलिजी है कंट्री चर्चयार्ड वाली, कंट्री चर्चयार्ड, कंट्री चर्चयार्ड वाली जो है ये सेम है, पेस्टोरल एलिजी है दोनों की दोनों। कौन सी एलिजी बेटा है? पेस्टोरल एलिजी है, ठीक है, कोई बात नहीं, जो आपकी रेंज में है वही करें। देखो कौन सा figure of speech use हुआ है, हेस्टन स्लोली, हेस्टन स्लोली। देखिए यहां पर हेस्टन स्लोली, स्लोली लिखा हुआ है, तो हेस्टन का मतलब क्या होता है? जल्दबाजी या जल्दी। स्लोली का मतलब क्या होता है? धीरे। तो देखिए दो अपोजिट वर्ड एक साथ यूज हुए हैं, दो अपोजिट वर्ड एक साथ यूज हुए हैं, ठीक है। तो दो अपोजिट वर्ड एक साथ यूज हुए हैं, उसे क्या कहते हैं, एक बार जल्दी से बताएं। शाबाश, बहुत बढ़िया बात है, यहां से एकदम मस्त आंसर आना चाहिए बेटा। दो अपोजिट वर्ड अगर एक साथ यूज होते हैं, अपोजिट वर्ड, वर्ड की बात कर रहा हूं मैं, अपोजिट वर्ड अगर एक साथ यूज होते हैं तो उसे हम क्या बोलेंगे बेटा? ऑक्सीमोरॉन। क्या बोलेंगे? ऑक्सीमोरॉन बोलेंगे। दो अपोजिट वर्ड अगर एक साथ यूज होते हैं तो हाइपरबोली कहां से बोलेंगे? जोखा। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। यहां लिखा हुआ है boys will be boys, which figure of speech, कौन सा figure of speech use हुआ है इसमें, जल्दी से एक बार आंसर दीजिए। चलो जी बेटा, देखो बॉयज will be boys ये क्या होता है, मैं मेरी बात समझने की कोशिश करना, ठीक है।
Boys will be boys as epigram है। एपिग्राम का मतलब होता है सुक्ति। सुक्ति का मतलब कैसे कहता है भाई, एक एपिग्राम का मतलब होता है वो होता है ना जैसे टिट फॉर टेट, जैसे को तैसा, ठीक है, जैसे को तैसा, उस टाइप की जो सुक्तियाँ होती है। बॉयज will be boys, लड़के लड़के होते हैं, तो ये कहावत टाइप में हो गया, लड़के तो लड़के ही होते हैं भाई, ऐसे हुआ। तो वो आपका एपिग्राम होता है जिसके अंदर ये बोला जाता है, कहावतें वगैरह सब इसमें आती है। लेंथ छोटी पर मीन्स बड़ा, ठीक, तो यहाँ पर एपिग्राम हो गया। फिर देखिए यहाँ पर to err is human to forgive divine, the figure of speech. Err का मतलब मिस्टेक से लिया गया है बेटा, यहाँ पर इर का मतलब किससे लिया गया है, मिस्टेक से लिया गया है। तो यहाँ पर देखिए to err is the human, तो यहाँ से ये है, और फॉरगिव डिवाइन, तो यहाँ पर देखो अपोजिट चीज है, गलतियाँ मनुष्य और डिवाइन देव्य, तो मनुष्य और देव्य दो अलग अलग स्टेटमेंट है, एंटीथेसिस यूज होगा। अगर दो अलग अलग अपोजिट वर्ड एक साथ यूज करा जाए तो ऑक्सीमोरॉन होता है, और दो पूरे के पूरे स्टेटमेंट यूज किए जाते हैं तो एंटीथेसिस होता है। इसीलिए इसका सही आंसर क्या होगा, एंटीथेसिस हो गया, क्योंकि यहाँ पर उसने देवताओं की, यहाँ उसने इंसानों की बात कर रहा है। तो कहीं ना कहीं दो अपोजिट स्टेटमेंट होते हैं तो एंटीथेसिस आंसर होता है, दो अपोजिट वर्ड होते हैं तो फिर वहाँ पर बेटा आंसर क्या होता है, बट सेंटेंस अपोजिट एंटीथेसिस। ठीक है, बहुत बढ़िया बात है, क्लियर हो गई बेटा बात यहाँ तक की। इसके बाद यहाँ से देखिए ये क्या कह रहा है, here under leave of Brutus the rest, here under leave of Brutus. बेटा यहाँ पर देखिए इसका सही आंसर क्या है और क्या नहीं है। चलो देखो, here under leave of Brutus and the rest, तो देखो एक तरीके से अंडर the rest जैसे इंसान, किसी भी इंसान को दफना दिया गया है, अब दफनाने के बाद में हम कह रहे हैं कि वो तो बहुत शांत है, अरे यार वो मर गया, मरने के बाद हम ऐसे बात, वो बहुत ही शांत है, अब वो जिंदगी में कभी अशांति उसके मन में नहीं आएगी, उसको कोई टेंशन नहीं है, सारी टेंशन के ऊपर फतेह हासिल कर ली। तो आयरनी यहाँ पर आंसर होता है, व्यंग्यात्मक तरीके से आयरनी ही इसका सही आंसर है। जी हाँ। O solitude where are thy charms, बेटा ओ सॉलिट्यूड तो ओ आवाज दी जा रही है, यानी ये हुआ कि ओ सॉलिट्यूड आवाज दी जा रही है, या फिर मान लीजिए बुलाया जा रहा है, या फिर मान लीजिए संबोधन किया जा रहा है। क्या किया जा रहा है, संबोधन किया जा रहा है। तो संबोधन किया जा रहा है तो अपोस्ट्रोफी इसका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही है। इसके बाद यहाँ पर देखिए ये क्या कह रहा है, what is the figure of speech in the words crying cradles. क्या लिखा हुआ है बेटा, क्राइंग क्रेडल्स लिखा हुआ है, जल्दी से आंसर दीजिए यहाँ पर। जी हाँ, क्राइंग क्रेडल्स लिखा हुआ है, तो वही चीज वापस है। सबसे पहले अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको क्राइंग क्रेडल्स, अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो आप इसे पर्सोनिफिकेशन भी कह सकते हैं। पर्सोनिफिकेशन क्यों कहेंगे? पर्सोनिफिकेशन, ठीक है, पर्सोनिफिकेशन क्यों कहेंगे? क्योंकि क्रेडल मतलब मान लीजिए जैसे झूला है, अब झूला क्राइंग, झूला है तो झूला झूला रहे हैं तो उसमें आवाज हो रही है, तो आवाज तो कोई इंसान कर रहा है, झूला आवाज कर रहा है, तो ये पर्सोनिफिकेशन है। और या फिर ये अपने आप में क्या है, एक नाउन है और नाउन से पहले ये क्या आ रहा है, एक एडजेक्टिव है क्राइंग, तो ट्रांसफर एपिथेट आंसर होगा इसका, क्योंकि इसमें पर्सोनिफिकेशन ऑप्शन में नहीं है, इसलिए यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, ट्रांसफर एपिथेट इसका बिल्कुल सही और सटीक आंसर होगा। इसके बाद अगर मैं बात करूं आपसे, identify the sorry found rise odd, बताए बेटा, यहाँ पर the bard ode to simplicity ode to autumn ऐसा लिखा हुआ है, तो यहाँ पर बेटा देखो the bard जो है ये एक ऐसी ओड है, आपके सिलेबस में हो तो ठीक है, नहीं हो तो कोई बात नहीं, छोड़ देना आप इसको। लाइक ए स्टार, यहाँ पर देखिए कौन सा figure of speech use हुआ है, like a star of heaven in the broad daylight, then art unseen but I hear thy shrill delight. In the above quotation the figure of speech used, और इन चार लाइनों की, इन चार लाइनों की राइम स्कीम भी आप बताइए मुझे कि राइम स्कीम क्या है और क्या नहीं है। बिल्कुल सही बात है, सिमिली है इसके अंदर क्योंकि लाइक वर्ड दिख गया होगा, लाइक ए स्टार। राइम स्कीम क्या होगी, like a star of heaven in the broad daylight, then art unseen but I hear thy shrill delight, sorry light और डिलाइट बी हो गया, ए बी सी बी, ये इसकी राइम स्कीम होगी, A B A B, A B C B, A B C B, A B C B. Simile ही समझ आता है बस भाई, कुछ नहीं आता, समझना पड़ेगा बेटा वरना ये भी नहीं आएगा। Belinda smiles and all the world was gay. Belinda मुस्कुराई और सारा संसार गे खुश हो गया। गे का मतलब क्या होता है, खुश। बिलिंडा मुस्कुराई और सारा संसार खुश हो गया, तो ऐसे कैसे हो गया बिलिंडा के मुस्कुराने से? यही हाइपरबोली है, यही पर्सोनिफिकेशन, सॉरी हाइपरबोली या एग्जैजरेशन है। एग्जैजरेशन भी इसी को बोलते हैं, हाइपरबोली को ही हम एग्जैजरेशन बोल देते हैं। क्लियर हुई बेटा? इसके बाद यहां से देखिए, let not ambition mock their useful foil, useful toil होना चाहिए वहां जहां तक लग रहा है।
चलो, let not ambition mock, मजाक उड़ाना, दियर यूजफुल टॉय। तो मजाक उड़ाने का काम इंसान करता है, या पर्सोनिफिकेशन एम्बिशंस नहीं कर सकती, महत्वाकांक्षा थोड़ी ना करेगी, नहीं करेगी ना, पर्सोनिफिकेशन होगा इसका आंसर। मॉक मजाक बनाना, एम्बिशंस थोड़ी ना करेगी किसी। फिर देखिए the repetition of speech and sound in the figure of speech, ये कह रहा है alliteration, assonance, onomatopoeia. The repetition of speech and sound, sound का जो रिपीटेशन होता है in the figure of speech वो किसमें आता है? जल्दी बताओ बेटा, इसका आंसर जल्दी बताइए। अब देखो वैसे तो एलिट्रेशन में ही आता है, लेकिन अगर वावल साउंड पूछ लेता, वावल साउंड, तो वावल साउंड के अंदर फिर मुझे क्या करना पड़ता, एजोनेंस आंसर करना पड़ता। और ये कॉन्सोनेंट दिया हुआ है, कॉन्सोनेंट साउंड, तो कॉन्सोनेंट साउंड किसको है, एलिट्रेशन हो गया, ठीक है। What is the literary form of book shelf? Poetry है, एपिक है, क्या है, जल्दी से बताओ बेटा। ये क्या है? बुक सेल्फ। देखो ये एक एपिक है, एपिक है, पोएट्री नहीं है। रामायण हो गया, महाभारत हो गया, पैराडाइज लॉस्ट हो गया मिल्टन का, पैराडाइज रिगेन्ड हो गया मिल्टन का, ये सब एपिक है, महाकाव्य है, बड़े बड़े हैं, इसलिए इनको। What is the literacy form of Milton's Paradise Lost? मेरा पैराडाइज लॉस्ट क्या है? एपिक है, मैंने बताया था ना मिल्टन का पैराडाइज लॉस्ट, पैराडाइज रिगेन्ड, ये सब क्या है? एजोनेंस, वावल साउंड, बिल्कुल सही है। फिर यहाँ देखो what is the literary form of the Rape of the Lock? बेटा रेप ऑफ the lock क्या है? एपिक है, मॉक एपिक है, ऐसे है, ऑटोबायोग्राफी है। जल्दी से जल्दी एज सुन एज पॉसिबल बताने की कोशिश करें बेटा, बहुत बढ़िया बात है। सर ये सब कहाँ के क्वेश्चन है, बट डेमोटिवेटेड फील है। बेटा क्वेश्चन क्या है, ये तो तुम्हारे सिलेबस में है, है? मॉक एपिक है। हालाँकि तुम्हारे देखो ये तुम्हारे नहीं पूछेंगे क्योंकि ये एज ए राइटर या एज ए इस तरीके का नहीं पूछेगा, लेकिन तुमसे ये पूछेगा कि मॉक एपिक क्या होता है, क्योंकि ये आपका सिलेबस में है। What are the six lines, देखो what are the six lines of Petrarchan sonnet. Petrarchan sonnet जो होता है, पेट्रार्कन जो सोनेट होता है वो पेट्रार्कन सोनेट में छह लाइन को क्या बोलते हैं, सेस्टेट बोलते हैं। What are the eight lines, आठ लाइन को क्या बोलते हैं, ऑक्टेव बोलते हैं। ऐसे क्वेश्चन आता हो तुम्हें मजा आता है।
What are the last two lines of Shakespearean sonnet called? Shakespearean sonnet की लास्ट की जो दो लाइनें हैं उन्हें क्या बोलेंगे? कपलेट बोलेंगे और क्या बोलेंगे? ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखिए what is the main feature of an ode. Ode का मेन फीचर क्या है? Its subject is elegiac, it is in the form of an address, it is longer than ballad. बेटा ये तो form of address, it is the form of an address. Address किया जाता है ओड में, चाहे किसी को भी एड्रेस किया जाए, ये बात सत्य है, एड्रेस किया ही जाता है। तभी तो इसमें अपोस्ट्रोफी ज्यादा यूज होते हैं ओड में, ठीक है। Gray on the death of a favourite cat is an pastoral elegy और नॉन सीरियस एलिजी, लिरिक। जल्दी बताओ बेटा इसका आंसर। सीरियस सब्जेक्ट पे होती है ये, ग्रे का है, नहीं आए तो ठीक है, नॉन सीरियस एलिजी है। A ballad is normally written iambic pentameter, black verse. Question आया हुआ है, ये अभी अभी आया था, आयम्बिक मीटर में लिखी जाती है। Swift's the battle of the books, ये स्विफ्ट नाम बेटा है राइटर का, पोइट का, तो स्विफ्ट ने जो लिखा था वो क्या है? बैटल ऑफ द बुक्स क्या है? ये एक शटायर है। ये क्या है? एक शटायर है। ये मैंने शटायर लिख दिया स्विफ्ट का। ये पोइट के साथ तुम्हारे शायद नहीं पूछा जाएगा। Shaw's Arms and the Man is है, ये भी बेटा आपका देखिए आर्म्स एंड द मैन जो जॉर्ज द, अ, शो है, जेबी शो, जॉर्ज बर्नार्ड शो, क्या है ये? ये एक शटायर है। जन, अ, जो आर्म्स एंड द मैन लिखा गया है जेबी शो का, वो भी एक शटायर है। How many types of ode, ode के कितने टाइप्स होते हैं? मैंने आपको अभी अभी बताया था कि ओड के कितने टाइप्स होते हैं। एक तो पिंडार ने लिखा इसे पिंडारिक ओड हो गया, होर्शियन ने लिखा इसलिए होर्शियन ओड हो गया। तो कहीं ना कहीं बेटा दो टाइप तो इसके है ही है, जो मेजर है, जो मुख्य है वो दो टाइप है बेटा, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ आपसे what is the dramatic monologue, dramatic monologue क्या होता है? A long soliloquy in a drama, dialogue between two characters, a single character who reveals in speech his own natures और नन ऑफ दीज। बताइए बेटा 50 के अकॉर्डिंग आपका सही आंसर क्या होगा और क्या नहीं होगा। जल्दी से जल्दी एज सुन एज बताने की कोशिश करें। बहुत बढ़िया बात है, यहाँ से शाबाश। तो यहाँ पर देखिए a single character who reveals in speech his own nature, एक सिंगल कैरेक्टर होता है जो रिवेल करता है उसकी स्पीच को his own nature, खुद के नेचर में। तो एक ही मैंने कहा था ड्रामेटिक मोनोलॉग में एक स्पीकर होता है, एक लिसनर होता है, लेकिन लिसनर बोलता कुछ नहीं है, केवल सुनता ही सुनता है।
एक तो म्यूट ही रहता है, सही बात, ठीक है। तो ये फिफ्टी क्वेश्चंस थे जो हमने लगभग लिटरेरी टर्म से भी करे हैं, इन सबसे भी करे हैं, आप रिवीजन कर लें। मैंने तुम्हें सारे पढ़ाए हुए हैं तो उनको आप अच्छे से रिवीजन कर लें, क्योंकि अब एक दिन के अंदर ज़्यादा हमें कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, बस ये है कि तुम्हारी रेगुलरिटी बनी रहे, इस हिसाब से ये क्लास रखी गई है। दस बजे मैं आपकी लेटर राइटिंग की इसकी क्लास लूँगा और फिर एक class role of English grammar की लूँगा। रोल ऑफ इंग्लिश ग्रामर क्या है ये समझाने के लिए। बिल्कुल सभी को आशीर्वाद है हमारी तरफ से, कोई टेंशन नहीं है। बहुत बढ़िया तरीके से आप सब पास होंगे और फिर हम साथ में मिलकर मेंस की तैयारी करेंगे। इस बार तो मैं केवल एक हवा के झोंके की जैसे आया था लास्ट टाइम पे, जब कुछ नहीं था एमपी के अंदर क्वेश्चन ही क्वेश्चन, तो मैंने अपना वादा पूरा किया। पाँच हज़ार से ऊपर क्वेश्चन आप गिन लेना, करवा दिए हैं हमने, ठीक है। और मेंस हम पूरा अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, वर्ग वन हम अच्छे से पढ़ेंगे, उम्मीद करता हूँ। और एक बार आप पेपर दे लीजिए, पेपर देने के बाद में फिर आप मुझसे बात करें तो एमपी की कुछ बुक्स है वो मेरे तक पहुंचा दें, मैं आपको ऑनलाइन पेमेंट कर दूंगा ताकि मैं और अच्छे से अच्छे आपके लिए कर पाऊँ, ठीक है। वर्क टू भी है सही मुझे, ठीक है बेटा। तो आज के लिए बस इतना ही। That's all for today, thanks for watching, bye guys, take care, thank you. दस बजे मिलता हूँ बेटा।